Hi everyone, welcome to Medical at Ease. मैं आपके साथ MDCAT 2024 के डेली टारगेट शेयर कर रहा हूं। आज मैं आपके साथ MDCAT 2024 का डेली टारगेट 16 शेयर करूंगा। सबसे पहले बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। MDCAT 2024 के डेली टारगेट 16 में जो आज हम पहला सब्जेक्ट डिस्कस करेंगे वो हमारे पास है बायोलॉजी का। बायोलॉजी में जो हमने चैप्टर स्टार्ट किया हुआ है वो हमारे पास है एवोल्यूशन का। एवोल्यूशन में जो सब टॉपिक जो हमने कल डिस्कस किया था वो हमारे पास है concept of evolution and origin of life. तो आज जो हम सब टॉपिक डिस्कस करेंगे अकॉर्डिंग टू पीएमडीसी सिलेबस वो हमारे पास है इनहेरिटेंस ऑफ अक्वायर्ड कैरेक्टरिस्टिक्स। तो इनहेरिटेंस ऑफ अक्वायर्ड कैरेक्टरिस्टिक ये पहले आप अपनी प्रोविंशियल बुक से पढ़ेंगे, देन आप फेडरल की तरफ मूव करेंगे। तो इनहेरिटेंस ऑफ अक्वायर्ड कैरेक्टरिस्टिक में जो आपने इंपॉर्टेंट पॉइंट्स पढ़ने हैं वो इनहेरिटेंस ऑफ एक्वायर्ड कैरेक्टरिस्टिक क्या है उसकी डेफिनेशन पढ़नी है, देन लेमार्क कौन था उसके बारे में आप अच्छे तरीके से पढ़ेंगे, देन वो कहाँ का इंचार्ज था ये पढ़ेंगे, then inheritance of acquired characteristic की जो एग्जाम्पल्स हैं bigger biceps and giraffe stretching neck वाली, ये इंपॉर्टेंट एग्जाम्पल्स हैं, ये मोस्ट ऑफ द टाइम ये पेपर में क्वेश्चंस आए हुए हैं। देन उसके बाद एक important point, now we know that inheritance of acquired characteristic can not be inherited, तो ये एक इंपॉर्टेंट पॉइंट है। देन उसके बाद डार्विनिज्म, डार्विनिज्म चार्ल्स डार्विन के बारे में आप अच्छे तरीके से पढ़ेंगे। इसमें आपने जो पढ़ना है वो आपने देखना है कि चार्ल्स डार्विन कहाँ पे पैदा हुआ था, उसने कौन से जहाज़ में उसने सफ़र किया था, वो कौन था और उसने कितने टाइप्स की फिंचेस कलेक्ट की थी और उसने कौन सी थ्योरी प्रेजेंट की थी। तो उसने ओरिजिन ऑफ न्यू स्पीशीज़ की जो थ्योरी थी वो प्रेजेंट की थी। इसने एक लॉन्ग एसे प्रेजेंट किया था। आपने इसमें ये देखना है कि नेक्स्ट पेज पर लिखा हुआ है कि इसने कौन से ईयर में वो थ्योरी प्रेजेंट की थी। देन अल्फ्रेड वैलेस कौन था, अल्फ्रेड वैलेस की जो थ्योरी थी वो सेम टू सेम डार्विन की थ्योरी से आइडेंटिकल यानी कि सिमिलर थी। तो इन दोनों में कुछ कुछ अरसे तक इन दोनों में बातचीत भी होती हुई इस मामले को लेकर, लेकिन ये बात का मामला है MDCAT में इसकी इसको पढ़ने की ज़रूरत नहीं है। जस्ट आपने इंपॉर्टेंट पॉइंट्स जो पढ़ने थे वो अल्फ्रेड वैलेस के सिमिलर थी थ्योरी डार्विन की। देन उसके बाद आपने ओरिजिन ऑफ न्यू स्पीशीज इसका कॉन्सेप्ट आपने अच्छे तरीके से लेना है। इसका आपने फेडरल की बुक लाजमी एवोल्यूशन के बारे में के लिए पढ़नी है। देन उसके बाद जो डार्विन की बुक के जो दो मेन पॉइंट्स थे, descent with modification and nature selection and adaptations, इनके बारे में आप अच्छे तरीके से पढ़ेंगे। डिसेंट विद मॉडिफिकेशन में ये आप पढ़ेंगे कि डार्विन बिलीव्ड किस चीज़ पे करता था, तो डार्विन जो था वो believe in perceived unity in life. तो ये इंपॉर्टेंट पॉइंट 2023 के यूएचएस के MDCAT के पेपर में ये क्वेश्चन आया हुआ था। देन उसके बाद आप ये देखेंगे कि जो डार्विन था वो हिस्ट्री ऑफ लाइफ को तशबीह किससे देता था, तो वो एक ट्री से तशबीह देता था। ये एक इंपॉर्टेंट पॉइंट है, मैंने यहाँ लिखा भी हुआ है कि यूएचएस में ये आया हुआ है। देन उसके बाद नेचर सिलेक्शन एंड अडेप्टेशन का इंपॉर्टेंट पॉइंट आप पढ़ेंगे। इसमें आप स्ट्रगल फॉर एग्जिस्टेंस का पॉइंट पढ़ेंगे, सर्वाइवल ऑफ द फिटेस्ट ये पढ़ेंगे।
And evolution of new species के बारे में पढ़ेंगे। तो आज का जो आपका टॉपिक है वो आपने inheritance of acquired characteristic and Darwinism, then उसके बाद डार्विनिज्म की जो बुक थी उसके दो main points, descent with modification and nature selection and adaptation, यहाँ तक आज ने आपने ये टारगेट 16 कवर करना है। सबसे पहले आपने अपनी प्रोविंशियल बुक को कवर करना है, देन उसके बाद फेडरल की तरफ मूव करना है। नेक्स्ट हम बात कर लेते हैं केमिस्ट्री के टारगेट 16 की। केमिस्ट्री में कल मैंने आपको केमिस्ट्री ऑफ हाइड्रोकार्बन्स का पूरा चैप्टर मैंने आपको कवर करवा दिया था अपने टॉपिक्स में। आज जो हम न्यू चैप्टर स्टार्ट करने लगे हैं वो हमारे पास है अल्काइल हैलाइड्स। इसमें जो हम सब topic according to PMDC syllabus cover करेंगे वो अल्काइल हैलाइड और उसकी क्लासिफिकेशंस, वो हम अच्छे तरीके से आज के टॉपिक में आज कवर करेंगे। आपने अल्काइल हैलाइड्स में जस्ट केमिस्ट्री एंड फिजिक्स के जस्ट अपनी प्रोविंशियल बुक्स फॉलो करनी है, फेडरल की बुक नहीं पढ़नी, आपने जस्ट अपनी प्रोविंस की बुक पढ़नी है। तो अल्काइल हैलाइड का टॉपिक आपने सबसे पहले इसकी डेफिनेशन पढ़नी है, देन उसके बाद जो हमारे पास हेलो अल्केन्स क्या होते हैं ये आपने पढ़ना है, then mono halo alkanes, di halo alkanes and tri halo alkanes के बारे में आप पढ़ेंगे। इनका कॉन्सेप्ट आप अच्छे तरीके से पढ़ेंगे। देन उसके बाद मोनो हेलो अल्केन्स को अल्काइल हैलाइड्स कहते हैं, ये अच्छे तरीके से आपने पढ़ना है। देन उसके बाद इसमें जो आपने पढ़ना है इसमें अल्काइल हैलाइड्स की डेफिनेशन आपने पढ़नी है, उसका जनरल फॉर्मूला। यहाँ पे जनरल फॉर्मूला नहीं लिखा हुआ, लेकिन आप इसकी अगर इस चैप्टर के एंड पर जो की पॉइंट्स दिए गए हैं उसके की पॉइंट्स में उसका जनरल फॉर्मूला लिखा हुआ है, तो वहाँ से आप नोट यहाँ पे भी नोट कर सकते हैं। इसका जनरल फॉर्मूला आप पढ़ेंगे, इसकी डेफिनेशन पढ़ेंगे। देन उसके बाद इनकी क्लासिफिकेशन, अल्काइल हैलाइड के जो तीन क्लासिफिकेशन टाइप्स हैं हमारे पास, primary alkyl halide, secondary and tertiary alkyl halide. तो सबसे पहले हमारे पास है प्राइमरी अल्काइल हैलाइड, इसमें आप इसकी डेफिनेशन पढ़ेंगे प्राइमरी अल्काइल हैलाइड्स के। देन उसके बाद इसकी जो तीन एग्जांपल्स दी गई हैं, chloromethane, chloroethane and one chloropropane, इनके बारे में आप अच्छे तरीके से पढ़ेंगे, इनका स्ट्रक्चर आप देखेंगे और इनका फॉर्मूला आप अच्छे तरीके से याद करेंगे। देन उसके बाद secondary alkyl halide, secondary alkyl halide में आप इसकी डेफिनेशन पढ़ेंगे और उसकी दो एग्जाम्पल जो बुक में गिवन है वो आप अच्छे तरीके से पढ़ेंगे कि two chloropropane and two chlorobutane. Next हमारे पास है in tertiary alkyl halide. Tertiary alkyl halide में इसमें आप इसकी डेफिनेशन पढ़ेंगे और उसकी जो एक एग्जाम्पल दी गई है पीटीबी में टू क्लोरो टू मिथाइल प्रोपेन। तो अगर आप फेडरल को देखेंगे, फेडरल की बुक में लिखा हुआ है टर्शियरी ब्यूटाइल क्लोराइड, लेकिन आपको ज़्यादातर फेडरल को केमिस्ट्री के पढ़ने की ज़रूरत नहीं है, जस्ट अपनी प्रोविंशियल बुक्स को ही फॉलो करें। आज आपने जो टॉपिक कवर करना है वो अल्काइल हैलाइड का इंट्रोडक्शन ही आज आपने बस पढ़ना है। ये मोस्ट ऑफ द कॉलेजेस में ये चैप्टर स्टार्ट हुआ होगा और मोस्ट ऑफ द कॉलेजेस में अभी ये स्टार्ट नहीं हुआ होगा, तो जहाँ पे स्टार्ट नहीं हुआ वो जैसे इसकी रीडिंग करेंगे और इंपॉर्टेंट पॉइंट्स को हाईलाइट करेंगे, और जिनका हो चुका हुआ है वो अच्छे तरीके से इसका कॉन्सेप्ट दोबारा से अच्छे तरीके से लेंगे और इसकी प्रैक्टिस करेंगे कि इसमें से उनका कोई भी क्वेश्चन गलत ना हो। नेक्स्ट हम फिजिक्स का टारगेट 16 की बात कर लें।
नेक्स्ट हम फिजिक्स के टारगेट 16 की बात कर रहे हैं। कल मैंने आपको जो टॉपिक प्रोवाइड किया था टारगेट 15 में, वो मैंने आपको प्रोवाइड किया था electrical power and power dissipation in resistors. तो जो आज आप टॉपिक कवर करेंगे वो आपके पास है electromotive force and potential difference. ये आप आज के टॉपिक में टारगेट में कवर करेंगे। इसमें आपने इंपॉर्टेंट इसकी डेफिनेशन पढ़नी है, what is electromotive force and potential difference क्या होता है ये आप पढ़ेंगे। इसमें जो इंपॉर्टेंट फॉर्मूला है वो आप पढ़ेंगे। इसको अच्छे तरीके से आपने ये जितने भी पैराग्राफ्स हैं इनको हाईलाइट करना है। इसमें कोई भी इंपॉर्टेंट पॉइंट छूटने नहीं पानी चाहिए, क्योंकि ये ए, एक एक लाइन इंपॉर्टेंट है आपके MDCAT के पॉइंट ऑफ व्यू से। क्योंकि अगर आप 2023 से पहले के भी जो पेपर्स हैं वो आप देखेंगे अगर, और आ, आपका जो लेटेस्ट पेपर हुआ है 2023 में, उसमें भी आप अगर आप देखें तो उसमें 30 टू 35 क्वेश्चंस जो है थ्योरी बेस्ड हैं। तो बच्चे सारा साल न्यूमेरिकल्स को फॉलो करते रहते हैं, लेकिन एट द एंड पेपर में 30 टू 35 क्वेश्चंस जो हैं वो थ्योरी बेस्ड आ जाते हैं। लेकिन वो बच्चों ने थ्योरी पढ़ी नहीं होती तो वो पेपर में अपनी सारी बेस ख़राब करके बैठ जाते हैं पेपर की, क्योंकि उन्होंने थ्योरी पढ़ी नहीं होती। तो मैं आपको यही स्ट्रॉन्गली रिकमेंड करूँगा कि आपने डे वन से ही अपनी फिजिक्स एंड केमिस्ट्री की बुक को भी बायो की तरह हाईलाइट करना है। जैसे आप बायो की ईच एंड एवरी वर्ड को हाईलाइट करने करते हैं, वैसे ही आपने फिजिक्स एंड केमिस्ट्री को भी हाईलाइट करना है। तो इसमें आप इसकी डेफिनेशन पढ़ेंगे, इसके जो इंपॉर्टेंट पॉइंट्स हैं हाईलाइट करेंगे वो आप पढ़ेंगे। देन उसके बाद इसका फॉर्मूला क्या है और इसके इंपॉर्टेंट जो यूनिट्स हैं वो आप देख लेंगे। देन उसके बाद हमारे पास है मैक्सिमम पावर आउटपुट, ये आप देखेंगे मैक्सिमम पावर आउटपुट क्या होता है। देन साइड बॉक्सेस इंपॉर्टेंट है। देन उसके बाद आपने मैक्सिमम पावर आउटपुट, ये किरचॉफ रूल से पहले पहले तक आपने ये पॉइंट को कवर करना है। आज का आपका टॉपिक इलेक्ट्रोमोटिव फोर्स से लेकर maximum output and Kirchhoff rule से पहले पहले तक आपने ये कवर करना है। इसकी ईच एंड एवरी लाइन को आपने हाईलाइट करना है। ये था आपका फिजिक्स का टारगेट 16। बहुत से बच्चे पूछ रहे हैं कि आप हमें टॉपिक वाइज क्वेश्चंस प्रोवाइड करें, तो उन बच्चों को मैं बस इतना कहना चाहूँगा, मैं आपके लिए MDCAT 2024 का टॉपिक वाइज मैं आपका क्वेश्चन बैंक प्रिपेयर कर रहा हूँ। थोड़ी देर बाद वो तैयार हो जाएगा तो देन मैं उसको रिलीज़ कर दूंगा इंटरनेट पर भी और उसका पीडीएफ भी आपके साथ शेयर कर दूंगा। आई होप मैं आपको अपनी बात समझाने में कामयाब रहूँगा। अगर आपको मेरी वीडियो पसंद आए तो मेरी वीडियो को लाइक कीजिएगा, मेरे चैनल को सब्सक्राइब कीजिएगा और अपने दोस्तों के साथ MDCAT 2024 के डेली टारगेट शेयर करना ना भूलिएगा। खुश रहिए, खुश रहने दें। अल्लाह हाफिज़।